नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CP Smart Classes में। दोस्तों, रोजगार समाचार के इस वीडियो में कई अहम खबरें हैं, जिसमें टीजीटी पीजीटी की खबर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसके बारे में कई सारी खबरें हैं। तो शुरू करते हैं टीजीटी पीजीटी की खबर से। TGT PGT 2020 शिक्षक की अर्हता में बदलाव करे सरकार। इलाहाबाद विश्वविद्यालय की तरफ से भी ये चीज़ जारी हुई है और इसमें बोला गया है कि एडेड माध्यमिक कॉलेजों में कंप्यूटर शिक्षकों के पदों के सृजन नहीं होने से विषयों की अर्हता बदलाव जोर पकड़ रही है। कला शिक्षक की अर्हता में बदलाव करने के लिए इलाहाबाद विश्वविद्यालय विभाग विभागाध्यक्ष प्रोफेसर अजय जेटली ने मुख्यमंत्री को पत्र भेजा है। इसमें कहा है कि जिन संस्थानों की डिग्री भर्ती की मांग के लिए मांगी गई है उसमें अधिकांश अस्तित्व विहीन हो चुके हैं, ऐसे में अर्हता बदली जाए। पत्र लिखा है कि माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने एडेड कॉलेजों में भर्ती प्रवक्ता व शिक्षित स्नातक शिक्षक कला की अर्हता इंटरमीडिएट शिक्षा अधिनियम के अधीन तय हो। यह अर्हता शैक्षिक गुणवत्ता को प्रभावित करेगी और योग्य शिक्षकों का चयन होना संभव नहीं है। प्रवक्ता के नए फाइन आर्ट डिप्लोमा कलकत्ता परीक्षा व लाहौर के मेयो कॉलेज आर्ट्स को टीचर सर्टिफिकेट को अब कोई अस्तित्व नहीं है। इसी तरह टीजीटी में भी डिग्री व डिप्लोमा मान्य किया गया है। मुंबई की इंटरमीडिएट ग्रेड ड्राइंग परीक्षा के सर्टिफिकेट का व्यवसायीकरण हो चुका है। तो इन जो है जो अर्हता दी गई है इसमें बदलाव जरूरी है। और कंप्यूटर विषय की भर्ती नहीं निकल रही है, जिससे छात्र भी परेशान हैं और कॉलेजों में भी इसकी पढ़ाई सुचारू रूप से नहीं हो पा रही है। LT grade की न्यूज है अगली। LT grade अभ्यर्थियों की नियुक्ति में रुकावट का सौंपा ब्यौरा। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग पर LT grade शिक्षक भर्ती परीक्षा 2018 के चयनित अभ्यर्थी जुटे, जिनकी अलग अलग कारणों से नियुक्ति फंसी है। उन्होंने शुक्रवार को उनका ब्यौरा उसका ब्यौरा दिया। इसमें अलग अलग विषयों के सशर्त चयनितों का जाति व निवास प्रमाण पत्र, डिग्री प्रपत्र के सत्यापन का काम जल्द पूरा करने, हिंदी विषय में डिग्री विवाद, कला विषय में डिग्री विवाद का ब्यौरा देख कर उसे खत्म करने की मांग की गई। कार्रवाई हुई अथवा नहीं पता लगाने के लिए 10 नवंबर को पुनः अभ्यर्थी आयोग पर एकत्र होंगे। प्रदेश भर के परिषदीय स्कूलों में कुल दो लाख अट्ठाईस अट्ठाईस हज़ार तीन सौ बीस शिक्षकों की नई नियुक्ति हो चुकी है, जिन्हें विभागों के कार्यक्रमों, उनकी भूमिकाओं आदि की जानकारी देने के लिए दो दिवसीय ओरिएंटेशन कार्यक्रम कराया जाएगा। महानिदेशक स्कूल शिक्षा व राज्य परियोजना निदेशक के पत्र में कहा गया कि गुणवत्ता संवर्धन व मिशन प्रेरणा के तहत संचालित होने वाली गतिविधियों के बारे में ओरिएंटेशन कार्यक्रम में बताया जाएगा। 16 से 23 नवंबर के बीच 25-25 शिक्षकों का बैच बनाकर कार्यक्रम संचालित हो। अब बात कर लेते हैं ASSISTANT PROFESSOR भर्ती की।
तो एडेड डिग्री कॉलेजों में ASSISTANT PROFESSOR समाजशास्त्र के दो सौ तिहत्तर पदों की काउंसलिंग का रिजल्ट जारी कर दिया गया, लेकिन चयनितों को नियुक्ति के लिए अभी प्रतीक्षा करनी होगी। फर्जी नियुक्तियां रोकने के लिए निदेशालय क्षेत्रीय अधिकारियों के जरिए संबंधित कॉलेज में नियुक्ति पत्र भेजेगा, उसी के आधार पर चयनितों को नियुक्ति मिलेगी। कार्य 9 नवंबर तक पूरा होने का होने की उम्मीद है। उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग ने 2016 में विज्ञापन संख्या सैंतालीस के तहत 35 विषयों में 1150 पद निकाले थे। 2016 की भर्ती का विज्ञापन निकाला था। इसके बाद 33 विषयों के चयनितों की नियुक्ति मिल चुकी है, लेकिन समाजशास्त्र विषय के दो सौ तिहत्तर पदों पर काउंसलिंग रिजल्ट रुका हुआ था, जो अब जारी कर दिया गया है। सिलेक्शन पोस्ट फेज एट परीक्षा में अभ्यर्थियों का उत्साह ठंडा हो गया है। कर्मचारी चयन आयोग की सिलेक्शन पोस्ट फेज एट की परीक्षा को लेकर अभ्यर्थियों की अपेक्षा से काफ़ी कम उत्साह रहा। पहले दिन शुक्रवार को केवल चौबीस दशमलव छियासी प्रतिशत अभ्यर्थी परीक्षा में शामिल हुए हैं। कोरोना काल के में जितने भी परीक्षाएं हो रही हैं उसमें ये देखा जा रहा है कि अभ्यर्थी बहुत कम संख्या में परीक्षा में शामिल हो रहे हैं। आर ओ आर ओ दो हज़ार सोलह मेंस बाईस और तेईस दिसंबर को होंगे। सहायक प्रबंधक स्क्रीनिंग परीक्षा सोलह का प्रवेश पत्र जारी कर दिया गया है। चार विषयों की बयालीस अभ्यर्थियों की सीटें लॉक कर दी गई हैं। ये है टीजीटी पीजीटी 2016 के रिक्त पदों 210 पर अवशेष पैनल से शिक्षक चयन का तीन दिन काउंसलिंग शुक्रवार को पूरी हो गई। तीसरे दिन चार विषयों संस्कृत, शारीरिक शिक्षा, सामाजिक विज्ञान और विज्ञान के रिक्त पैंसठ पदों के लिए 180 अभ्यर्थियों को बुलाया गया था। ज्ञात हो कि अवशेष पैनल में अभ्यर्थी बेहद कम है। उन उनमें से चौरानवे अभ्यर्थी ही पहुंचे और उन्होंने बयालीस सीटों को लॉक किया। अब चयनितों का कॉलेज आवंटन एक साथ किया जाएगा। तीन दिन में 210 पदों के सापेक्ष 143 सीटें ही लॉक हो सकी हैं। चयन बोर्ड ने 2013 के टीजीटी शिक्षकों का चयन किया था, जिसमें कई कॉलेजों में चयनित शिक्षकों ने कार्यभार ग्रहण नहीं किया था। यह अवशेष पैनल से भरने के लिए अभ्यर्थियों से अनुरोध किया था। चयन बोर्ड की अनसुनी पर कोर्ट में याचिका दायर की गई थी। 18 दिसंबर 2019 व 22 जनवरी 2020 को कोर्ट ने शिक्षा निदेशक माध्यमिक को यह पद भरने का आदेश दिया था। 601 पदों के सापेक्ष अब तक तीन सौ छियासठ पद पर कॉलेज आवंटन हो चुका है। अभी भी करीब 40 परसेंट पद अभी भी देखिए यहाँ पे खाली हैं। पीएससी कर्मियों की पदोन्नति का आदेश रद्द किया जाएगा, रद्द हो गया है। आठ सौ छियानवे कर्मियों को पदोन्नति पर उनके मूल कैडर पीएससी में वापस भेजे जाने के लिए लिया गया था निर्णय।
तो इसको जो है रद्द कर दिया गया। अब इसके बारे में पूरी खबर आपको देता रहा हूँ समय समय पर और पूरा मामला आपको एक बार फिर से बता देते हैं। पीएसी के जवानों को बीते दो दशकों में ड्यूटी के लिए थानों पर भेजा जाता था। इनमें से सैकड़ों पीएसी जवान थानों पर ही टिक गए थे और लंबे समय से वहीं ड्यूटी कर रहे थे। इसी दौरान उन्हें पदोन्नति भी हासिल हो गई। पीएसी के जवान जितेंद्र कुमार ने सिविल पुलिस में उनकी पदोन्नति न होने पर वर्ष 2019 में हाई कोर्ट में एक याचिका डाली थी, जिसमें सिविल पुलिस में पदोन्नति पाए कई पीएसी जवानों का उल्लेख किया गया था। इस पर हाई कोर्ट ने पुलिस मुख्यालय को छः सप्ताह में याची के प्रत्यावेदन पर निर्णय आदेश दिया था। तब मुख्यालय में बैठे अधिकारियों को इस गड़बड़ी की भनक लगी थी। तब चार सदस्यीय समिति बनाकर प्रकरण की जांच कराई गई तो सूबे में 932 ऐसे पीएसी कर्मी सामने आए जो सिविल पुलिस में सेवाएं दे रहे थे और उसके बाद उनको जो है पीएसी में वापस भेज दिया गया था। तो उनको पदोन्नति करके उनके मूल कैडर पीएसी में वापस भेजा गया था इसमें। तो इसलिए बात ये हो रही थी कि प्रमोशन के लिए आवाज़ अपनी बुलंद कर रहे थे, लेकिन उनको डिमोट करके जो है उनके मूल कैडर में वापस भेज दिया गया था। तो अब उनकी पदोन्नति का आदेश को रद्द कर दिया गया है। यूपीटीटी परीक्षा फरवरी में होगी। इस साल यूपीटीटी नहीं होगी और हर जिले में यह परीक्षा आयोजित कराई जाएगी।